हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी। सो प्यारे बच्चों, जैसा कि इस बार काफ़ी सारे बच्चों का कंपार्टमेंट का एग्जाम आ, आ, मतलब कंपार्टमेंट आया हुआ है 2.5 लाख बच्चों का, और काफ़ी बच्चे सप्लीमेंट्री का भी एग्जाम देना चाहते हैं। तो उस केस में बच्चों के दिमाग में ये कॉमन सा क्वेश्चन कि सर क्या कंपार्टमेंट वाले बच्चों के लिए कोई अलग सा पासिंग क्राइटेरिया है, क्योंकि मेरा तो आरटी आ गया है, मेरा इस सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट आ गया है, इस सब्जेक्ट में बैक आ गया है, फेल हो गया हूँ, तो उस केस में क्या होगा मेरे लिए पासिंग क्राइटेरिया? क्या प्रैक्टिकल का कुछ अलग सीन है, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी प्रैक्टिकल का मार्क्स पड़ा हुआ है, क्या मुझे थ्योरी में अलग से पास होना होगा, क्या रूल क्या होने जा रहा है, तो वो मैं फटाफट आपको बता देता हूं। तो उससे पहले वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले Class-10 वाले मैं बच्चों की बात करूं तो जैसा कि आपको पता होगा कि मेन एग्जाम के लिए आपको आउट ऑफ 133 मार्क्स चाहिए होता है। क्या अब ये आपको पता है? Very good. तो प्यारे बच्चों, अब मैं बताऊं कि जैसा कि आपका रिजल्ट आ चुका है तो आपको देखने को मिला, मिला होगा कि कौन सा सब्जेक्ट में आपका कंपार्टमेंट आया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल सपोज आपका Class-10 मैथ्स के अंदर कंपार्टमेंट आया हुआ है, जिसमें रिजल्ट में आपका लिखा हुआ है कि 80 में आपका मैथ्स में सपोज कीजिए मैं कोई रैंडम मार्क्स ले लेता हूं, सपोज 10, तो 80 में आपका 10 आया है, 20 में सपोज आपका 17 आया है, तो, तो आपका टोटल कितना हो गया, 27 हो गया, जो कि 33 से कम है, यानी कि आपका कंपार्टमेंट आ गया। अब देखिए प्यारे बच्चों, आपके लिए पासिंग क्राइटेरिया क्या होने वाला है कि जो आपका प्रैक्टिकल का मार्क्स है ना वो वही रहने वाला है, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। यानी कि अगर आपको 20 में 17 मार्क्स प्रैक्टिकल का दिया गया है तो वो मार्क्स सेम रहेगा कंपार्टमेंट एग्जाम देने के बाद भी। तो चेंज कौन सा मार्क्स होगा? चेंज केवल आपका थ्योरी वाला मार्क्स होने जा रहा है। यानी कि बात बड़ा क्लियर है प्यारे बच्चों कि आपका जो सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट आया, देखिए उस सब्जेक्ट में आपका प्रैक्टिकल में कितना मार्क्स आया हुआ है। जितना मार्क्स आपका प्रैक्टिकल में आया हुआ है उसको आप लोग 33 से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, यानी कि 33 माइनस प्रैक्टिकल मार्क्स उस सब्जेक्ट में जिस जिसमें आपका कंपार्टमेंट आया हुआ है, और ये जितना भी आपका आ रहा है उतना मार्क्स आपको चाहिए। जो आपका कंपार्टमेंट एग्जाम होगा उसमें आपको उतना मार्क्स लाना होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको 20 में 17 मार्क्स आया है मैथ्स के प्रैक्टिकल एग्जाम में, तो आपको कितना चाहिए, 33 माइनस 17, जो कि कितना होता है, 16 होता है। तो आपको 16 मार्क्स चाहिए पास होने के लिए आउट ऑफ 80। अगर आपको 20 में 19 मिला हुआ है तो उस केस में आपको ओनली 14 ही चाहिए आउट ऑफ 80 पास होने के लिए। यानी कि पहले आपको प्रैक्टिकल का मार्क्स नहीं पता था, बट अब आपको पता है, यानी कि उस हिसाब से आप लोग एक टारगेट सेट कर सकते हैं कि आपको इतना मार्क्स थ्योरी में लाना है पास होने के लिए। क्या बात क्लियर है?
वेरी गुड। अगर मैं बात करूं क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों का, तो प्यारे बच्चों आपके लिए प्रैक्टिकल वाला कोई सीन नहीं है। प्रैक्टिकल में आपको पास होना पड़ेगा, जो कि ऑलरेडी आई होप कि आपका प्रैक्टिकल में कोई भी फेल नहीं हुए होंगे, क्योंकि प्रैक्टिकल में फेल हुए तो वो अलग सीन हो जाएगा। बट अगर आप लोग प्रैक्टिकल में पास है तो प्रैक्टिकल को भूल जाइए। बस ट्वेल्थ वाले बच्चों को थ्योरी को ध्यान में रखना, जिसमें जो सेवेंटी मार्क्स वाला पेपर है उसमें आपको ट्वेंटी थ्री मार्क्स चाहिए, जो एटी मार्क्स वाला पेपर है उसमें आपको ट्वेंटी सिक्स मार्क्स चाहिए होगा पास होने के लिए। ओके, तो आई होप आपको समझ में आया होगा। तो यही था प्यारे बच्चों कंपार्टमेंट वाले बच्चों के लिए पासिंग क्राइटेरिया, जो कि मैंने आपको बता दिया। कुछ भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ लीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सो जय हिंद, जय भारत।